ओ मन मोहन तुझे रिझाऊं, तोहे नित नए लाड़ लड़ाऊं, बसा कर नैनन में, छिपा के तोहे नैनन में। हरे कृष्णा, राधे राधे, हैप्पी सावन। आप सभी को सावन की ढेर सारी शुभकामनाएँ। और आज का जो वीडियो है ये है कि सावन के महीने में हमें अपने लड्डू गोपाल, बाल राधा रानी, राधा कृष्ण हो, युगल सरकार हो, इन सभी की सेवा पूजा कैसे करनी है। तो फ्रेंड्स, मैं लेकर के आई हूँ मोगरे के फूल की माला, जिससे कि मैं अपनी दोनों लाडो रानी का श्रृंगार करूँगी और उनके बालों में गजरा लगाऊँगी इसका। तो वैसे तो हमारे यहाँ जल्दी ये गजरे और मोगरे के फूल की माला मिलती नहीं है आसपास कहीं भी, लेकिन कल मैं गई थी अपने हस्बैंड के साथ मार्केट और मुझे ये माला दिख गई तो मैं ले आई। तो यहाँ पे देखिए कच्चा दूध हमने ले लिया है और एक लोटे में जल हमने ले लिया है। सबसे पहले हम कराएंगे अपनी लाडो रानी और लड्डू गोपाल को स्नान। तो फ्रेंड्स, जिस किसी के पास भी छोटे लड्डू गोपाल और छोटी सी बाल राधा रानी है ना, उनके लिए ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है, क्योंकि मैं इसमें श्रृंगार भी दिखाने वाली हूँ आपको। तो लाडो को देखिए हमने नेट के वस्त्र पहना लिए हैं, ग्रीन कलर है लेकिन पता नहीं क्यों कैमरे में ये ब्लैक ब्लैक लग रहा है। तो फ्रेंड्स, 2024 में 22 जुलाई से सावन का महीना शुरू हो रहा है और वैसे तो सावन के महीने में शिव पार्वती की पूजा होती है, लेकिन राधा कृष्ण का भी बेहद प्रिय महीना है सावन का महीना। तो फ्रेंड्स, आपके घर में राधा कृष्ण का जो भी स्वरूप है, छोटा या बड़ा, जिस भी स्वरूप में प्रभु आपके घर में विराजमान हैं, आप उनको सावन के महीने में कच्चे दूध से स्नान जरूर कराएं, क्योंकि फ्रेंड्स सावन के महीने में दूध का विशेष महत्व होता है। आप चाहें तो आप पंचामृत स्नान करा सकते हैं और गोपी चंदन से स्नान करा सकते हैं, शहद से स्नान करा सकते हैं। उसके बाद देखिए हमने यहाँ पे हरे रंग का एक कपड़ा बिछा लिया है और आपके पास सिंहासन हो तो सिंहासन पर भी आप हरे रंग का कोई कपड़ा बिछा सकते हैं। उसके बाद देखिए हमने अपनी लाडो रानी के लिए ये पोशाक बनाई है, ग्रीन और पिंक कलर का कॉम्बिनेशन रखा है हमने, और ये बनाई है हमने लड्डू गोपाल के लिए धोती। तो देखिए कितने सुंदर वस्त्र बन के तैयार हुए हैं ठाकुर जी के। तो फ्रेंड्स, मैं आपको सच बताऊं, पहले मुझे बिल्कुल भी ठाकुर जी के, राधा रानी के वस्त्र बनाने नहीं आते थे, लेकिन मुझे ऐसी लगन लगी कि मुझे इनके वस्त्र ना मार्केट में बिल्कुल भी मन जैसे नहीं मिलते थे। और बस धीरे-धीरे जब मैंने कोशिश की तो मुझसे इतने अच्छे वस्त्र बनने लगे कि मुझे यकीन ही नहीं होता है।
ऐसा लगता है जैसे मानो खुद ठाकुर जी ने मेरे साथ बैठ के अपने लिए वस्त्र बनवाए हों। तो देखिए ठाकुर जी ने धोती पहन ली है और मैंने फ्रिल लगाई है, तो देखिए कितनी सुंदर आई है बन करके और मुझे बहुत अच्छे लग रहे हैं इसमें बाल गोपाल। और पीछे से देखिए कुछ इस तरह से लग रहे हैं। तो मुझे तो ये ड्रेस बहुत अच्छी लग रही है, आप बताना कि आपको कैसी लग रही है। तो यहाँ पे देखिए हमारी लाडो रानी ने भी ग्रीन कलर की पोशाक धारण कर ली है और क्योंकि सावन का महीना है तो हमें ग्रीन कलर के वस्त्र ज़्यादा से ज़्यादा पहनाने हैं। और देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं दोनों। तो फ्रेंड्स बिल्कुल इसी तरह के वस्त्र मैंने अपने बड़े लड्डू गोपाल और राधा रानी के लिए भी बनाए हैं। तो जल्दी ही आपको उनके भी दर्शन होंगे इसी ड्रेस में। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे मैं दे रही हूँ इत्र की सेवा। सावन के महीने में लड्डू गोपाल हों, राधा रानी हों, इनको इत्र आप ज़रूर लगाना, क्योंकि इत्र से ठाकुर जी को ठंडक भी मिलती है और सारा दिन भीनी भीनी सी खुशबू आती रहती है। तो चलिए अब हम इनका सुंदर सा कर लेते हैं श्रृंगार। तो सबसे पहले पहनाएंगे लाडो को मंगलसूत्र और ठाकुर जी को ग्रीन कलर का देखिए हमने हार पहनाया है ग्रीन और पिंक कलर का, और सेम इसी तरह का हार हम अपनी लाडो रानी को पहना रहे हैं। उसके बाद हम पहनाएंगे कंगन। तो वैसे तो ये दोनों ही लोग जो हैं चांदी के कंगन पहने हुए हैं, लड्डू गोपाल ने भी राधा रानी ने भी, लेकिन फिर भी हमने लाडो को मैचिंग के कंगन पहना दिए हैं। और अब हम इनके बाल लगा देंगे। तो लड्डू गोपाल जी के करली हेयर हैं और लाडो रानी के स्ट्रेट हेयर हैं। तो यहाँ पर देखिए हेयर स्टाइल बनाने के लिए देखिए मैंने थोड़े से एक लट ली है बालों की और इस तरह से करते हुए देखिए ट्विस्ट करते हुए हमने इस तरफ ले आए हैं और इस तरफ से थोड़े से बाल लेंगे हम और ट्विस्ट करते हुए हम दूसरी तरफ ले जाएंगे। तो इनका ना ये एक पफ जैसा बन के तैयार हो जाएगा। और इसको रोकने के लिए मैं छोटे वाले क्लचर का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप छोटे वाले जो you pin आते हैं ना वो आप ले सकते हैं। तो अभी मैं आपको इनके पास से भी दर्शन कराऊंगी। तो और देखिए दोनों तरफ से हमने बाल इनके आगे की तरफ डाल दिए हैं। और एक ये ना राधा रानी का ही कंगन है, तो देखिए इस तरह से हम लगा देंगे तो ये क्राउन जैसा बन जाएगा। अगर आपके पास उनकी ज्वेलरी कम है ना तो आप इस तरह से कर सकते हैं। और अब हम इनको मांग टीका पहना देंगे और ग्रीन कलर की हमने इनको बिंदी लगा दी है। और ये जो मोगरे के फूल की माला थी ना, इसको हम बीच में से तोड़ के हमने दो हिस्से कर लिए हैं। एक माला हम अपने ठाकुर जी को पहना देंगे और दूसरा जो हिस्सा बचा है उससे हम अपनी लाडो का गजरा बना देंगे। और फ्रेंड्स मोगरे के फूल की जो खुशबू होती है ना, मैं बस आपको क्या बताऊं, मुझे बहुत पसंद है, लेकिन अफसोस कि ये जल्दी से हमारे यहाँ मिलते नहीं हैं। तो लाडो को देखिए हमने गजरा पहना दिया है और ऊपर से चुनरी उड़ा दी है। और लड्डू गोपाल को हम ये जो नेट का कपड़ा हमने लिया है इससे बांध देंगे हम पगड़ी, तो बिल्कुल मैचिंग की ड्रेस बन के तैयार हो जाएगी।
तो फ्रेंड्स, श्रृंगार तो आप अपने हिसाब से कर सकते हैं, जैसा भी श्रृंगार आपके मन को भाता हो। तो अगर आप रोज़ ना भी हरे रंग के वस्त्र पहना सकें तो कम से कम जो भी बड़े त्यौहार आएँ, शुभ तिथियाँ आएँ, उनमें आप ज़रूर पहनाएं। सावन के सोमवार वाले दिन आप ठाकुर जी को हरे रंग ज़रूर पहनाएं। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कितना अद्भुत, कितना सुंदर श्रृंगार लग रहा है ठाकुर जी का और कितनी सुंदर लग रही हैं हमारी लाडो रानी। ऐसा लग रहा है बस नज़रें इनको ही देखती रहें और कितने प्रसन्न मुद्रा में लग रहे हैं दोनों। तो अब ठाकुर जी को थोड़े से पुष्प हम अर्पित कर दे रहे हैं। अच्छा, अगर आप फूल बंगला सेवा ठाकुर जी को देना चाहें तो सावन के महीने में दे सकते हैं। और अब हम करेंगे ठाकुर जी की श्रृंगार आरती। तो यहाँ पे देखिए हमने उनकी अष्ट सखियाँ खड़ी कर दी हैं। तुलसी महारानी को हमने एक छोटी सी मटकी में हमने ठाकुर जी के पास में रख दिया है। तो फ्रेंड्स, आरती करने के बाद अब हम लगाएंगे ठाकुर जी को भोग। तो भोग में आपने जो भी पकवान बनाए हों वो आप लगा सकते हैं। मैंने ज़्यादा कुछ नहीं बनाया है, केवल सब्जी, पूरी, मीठा दही है और एक मिठाई है। तो सावन के महीने में आप घेवर का भोग ज़रूर लगाएं। अभी मुझे घेवर नहीं मिला था, इसलिए मैंने नहीं लगाया। तो फ्रेंड्स, वैसे तो कढ़ी ठाकुर जी की, ठाकुराइन की प्रिय भोग होता है, लेकिन कढ़ी का भोग सावन में मत लगाना, सावन में कढ़ी नहीं खाई जाती है। इसके बाद में देखिए भोग हमने लगा दिया। अब हम यहाँ पे ठाकुर जी का झूला तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए झूला हमने रख लिया है। तो फ्रेंड्स, झूले को सजाने के लिए मैं लेकर के आई हूँ ये आर्टिफिशियल बेल, जो कि ग्रीन कलर की है और ये देखने में बहुत अच्छी लगती है। तो मैंने सोचा इसी से हम अपने ठाकुर जी का झूला डेकोरेट करेंगे। तो फ्रेंड्स, सावन के महीने में लड्डू गोपाल जी हों, राधा रानी हों, आपको ना इन्हें झूले की सेवा ज़रूर देनी है। झूला आप ज़रूर झुलाएं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कितने सिंपल तरीके से हमने डेकोरेशन की है, लेकिन फिर भी झूला कितना सुंदर बन के तैयार हो गया है। तो फ्रेंड्स, झूला झुलाते समय आप ठाकुर जी के पास भजन चला के रख सकते हैं, नृत्य कर सकते हैं उनके सामने, और आप ना चाहें तो आप अपने मुंह से भी गा सकते हैं मेरी तरह, जैसे राधिका किशोरी संग रमण तुम्हारा, मुझको दिखा दो प्रभु ऐसा नज़ारा, फिर चाहे मैं मर जाऊं, फिर चाहे मैं मर जाऊं, बसा कर नैनन में, छिपा के तो है नैनन में, हो मन मोहन तुझे रिझाऊं, तोहे नित नए लाड़ लड़ाऊं, बसा कर नैनन में, छिपा के तो है नैनन में। तो फ्रेंड्स, जब आप इतने प्रेम पूर्वक लाला को सेवा देंगे ना, तो आप देखना आपको तो आनंद आएगा ही, साथ ही आपका ठाकुर, आपका कन्हैया भी ना आपसे रीझ जाएगा।
जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, लड्डू लाडली के चेहरे पर कितनी सुंदर सी मुस्कान है। तो फ्रेंड्स, यही था आज का वीडियो। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर करना। चैनल सब्सक्राइब कर लेना। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। राधे राधे।